अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मेरी वो बहनें जिन्होंने अभी अभी पार्लर स्टार्ट किया है और वो एक अफोर्डेबल प्रोडक्ट के साथ bridal base बनाना चाहती हैं और चाहती हैं कि इस तरह की खूबसूरत सी ब्राइडल लुक वो अचीव कर सकें, तो आज की वीडियो मैं आपके लिए स्पेशली लेके आई हूँ। आपने वीडियो को ध्यान से देखना है, मेरे मेथड को देखना है। इसमें मैं आपके साथ फेयर और medium skin की स्टिक के साथ साथ pancake की शेड भी शेयर करने बताऊंगी और आपको एक खूबसूरत सी bridal base बनानी बताऊंगी जो कि पिंक टोन में काशीज़ जैसी बनेगी। वीडियो के एंड में मैं आपको कस्टमाइज pancake की शेड बनाने बताऊंगी कि मैंने क्योंकि आपसे कहा कि ये fair to medium है, तो अगर आपकी स्किन मीडियम है तो आप किस तरीके से शेड को कस्टमाइज़ करके बना सकती हैं और अगर आपकी फेयर है तो कैसे कर सकती हैं। वीडियो को आपने एंड तक देखना है। यहाँ पर मैं सबसे पहले C N thirty eight shade को लेकर अपने फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। आपने इसको पूरे फेस पे फैला देना है, इससे आपकी स्किन इवन टोन हो जाएगी, डिस्कलरेशन पिगमेंटेशन वगैरह जो है वो दूर हो जाएगी और आप इसको ब्लेंड करते हुए फिंगर की मदद से आसानी से लगा सकती हैं। आप मेरे हैंड पे भी देख लीजिए जिसमें मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ और जो मेरी स्किन है वो बिल्कुल इवन टोन हो चुकी हुई है। आपने इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है पूरी स्किन में और इसकी जो मिकदार है वो आपने बहुत थोड़ी लेनी है। अगर आप ज़्यादा प्रोडक्ट लेती हैं तो ऑब्वियसली क्रिस्टीन ब्रांड जो है वो थोड़ी सी ड्राई है तो आ, की प्रोडक्ट्स होती हैं तो फिर वो आपकी स्किन पे वो केकीनेस और एक जो है ना आपकी बेस फटने का खदशा होगा, तो आपको बहुत थोड़ी मिकदार में लेना है। अब यहाँ पर आप मेरी देख सकती हैं कि स्किन बिल्कुल इवन टोन हो चुकी हुई है। अब हम अपने चलेंगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब हम अब चलते हैं अपने नेक्स्ट शेड की तरफ जिसमें हम लगाएंगे आइवरी शेड, क्योंकि ये fair to medium skin के लिए है तो इसमें हम आइवरी शेड के साथ अपनी मेन हमारा ये जो शेड है ये वो है, लेकिन इसके अंदर हम और भी कुछ मैजिकल प्रोडक्ट्स जो हैं वो शामिल करने वाले हैं। तो आपने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, हर स्टेप्स को आपने गौर से देखना है। अब इसको शामिल करने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे लिक्विड फाउंडेशन। लिक्विड फाउंडेशन को ऐड करने की वजह वजह ये है कि क्रिस्टीन जो है वो फिर थोड़ी सी, मैंने जैसे पहले आपको कहा कि वो ड्राई है, तो ये जब हम इसके अंदर लिक्विड फाउंडेशन ऐड करेंगे जो कि मैंने आपको दिखा दी हुई है कि मिस रोज़ की है, तो उससे एक थोड़ी सी जो है ना आपकी फाउंडेशन वो लॉन्ग लास्टिंग होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा स्मूथ और ईजी टू ब्लेंड हो जाएगी। और इसकी आपको पता है मिस रोज़ का फेयर शेड मैं यूज़ कर रही हूँ, इसकी आपको मिस रोज़ का पता है कि ये फुल कवरेज है, तो ये मज़ीद जो है हमारी इस बेस को फुल कवरेज बना देगा। और जनाब ये है हमारा वो मैजिकल प्रोडक्ट, ये मेरे पास ओ टू ओ का हाइलाइटर है, लिक्विड हाइलाइटर है, आप ये भी ले सकती हैं। आप चाहें तो इसके अंदर जो वो जो आइकॉनिक लंदन वालों के जो ड्रॉप्स आते हैं वो भी ले सकती हैं। इसका शेड आपने पिंक लेना है, ये बात आपने ध्यान में रखनी है क्योंकि तभी हमारी एक जो है वो पिंक सी बेस बनेगी। तो ये सारे स्टेप्स आपने ध्यान से नोट करने हैं जिसकी वजह से हम अपनी पिंक बेस जो है वो रेडी कर सकते हैं। अच्छा, आप चाहें तो मिस रोज़ की फाउंडेशन के साथ जो है वो हाइलाइटर को मिक्स करके भी इसके ऊपर लगा सकती हैं, या आपकी अपनी मर्ज़ी है। मैंने यहाँ पे क्योंकि आपको सिर्फ मेथड शो करना था तो मैंने इसी तरह डायरेक्ट ही जो है वो आपकी बेस के ऊपर आपको लगाना बता दिया है।
पहले आप क्रिस्टीन की बेस को पूरे फेस पे अप्लाई कर लें, देन आप इसको मिक्सचर बना लें और उसको आप अपने इस तरह फेस पे ब्रश की मदद से फैला दें पूरे फेस पे। ब्रश यूज़ करने से होता ये है कि जो फाउंडेशन और जो आपकी स्टिक लगी होती है वो बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड हो जाती है एक दूसरे के अंदर। आपको अलग से स्टिक को निकाल के उसको एक वो क्रीम फॉर्म में लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। और अब हम इसको किसी भी ड्राई स्पंज से, मेक श्योर कि आपका स्पंज ड्राई हो, ड्राई स्पंज की मदद से आपने इसको जो है वो ब्लेंड कर लेना है, अच्छे तरीके से पेनिट्रेट करना है अपनी स्किन में। अब आप यहाँ पर शेड देख सकती हैं कि वो शेड जो था वो पिंक टोन के अंदर जो है वो डेवलप हो गया है, उसके अंदर पिंक टोन। अभी मैं इसको ब्लेंड करके आपको दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा ग्लोई आपका बेस बन जाएगा। ये देखें किस कदर ग्लोई बेस और एक पिंक टोन की बेस ऑलरेडी क्रिएट हो चुकी हुई है। अब चलते हैं अपने अगले स्टेप की तरफ, जिसमें मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आपको वो कौन से दो पैनकेक ऐसे चाहिए जिसको मिक्स एंड मैच करके आप फेयर और मीडियम जो कलर है उसको बिल्ड कर सकती हैं। तो सबसे पहले हमारे पास है क्रिस्टीन का ये शेड जो कि है एफ एस फोर्टी फाइव, ये इनका नेचुरल शेड है जो कि थोड़ा पिंक टोन में आ जाता है। और पहले हम इसको लेंगे और देन इसके अंदर हम एक और मैजिकल प्रोडक्ट ऐड करेंगे जो कि इस बेस को बहुत ज़्यादा फुल कवरेज और लॉन्ग लास्टिंग बना देगा। वो है यहाँ मेरे पास मैक का। मैक का ये शेड है। मैक जो है वो बहुत फुल कवरेज फाउंडेशन है। इसका फुल रिव्यू मैंने अपनी पिछली वीडियोस में शेयर किया हुआ है, तो आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पर जो शेड मैं ले रही हूँ वो है आइवरी। अब हम एफ एस फोर्टी फाइव और आइवरी को मिक्स एंड मैच करके एक कस्टमाइज शेड बनाएंगे तो हमारा एक fair to medium skin के ऊपर ये परफेक्ट जाने वाला है। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात बताती चलूँ कि अगर आपकी स्किन जो है वो थोड़ी ज़्यादा मीडियम स्किन की तरफ जा रही है तो आप 45 को ज़्यादा लेंगी और आप मैक के शेड को कम लेंगी, जो कि मैं आपको आगे चल के इसको इस तरीके से अप्लाई करके भी दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैं उसको निकाल रही हूँ, मैंने थोड़ा सा लेना है तो मैंने इसी तरह ले लिया है ताकि ब्रश के ऊपर थोड़ा सा आ जाए। अब मैं यहाँ से मैक का शेड इस तरह थोड़ा सा वाटर के साथ इसको मिक्स करके मैक का शेड लूँगी, क्योंकि मैं फेयर स्किन के लिए के लिए बना रही हूँ। तो मैं यहाँ पे इस वक्त जो है वो आपको मैक का शेड ज़्यादा लेके बता रही हूँ। जो मैंने फोर्टी फाइव शेड है वो बहुत थोड़ा लिया है। अब ये जो हमारा शेड जो है वो बन गया है। अब इसको हम अपने जो डायरेक्ट हमारी बेस है उसके ऊपर अप्लाई करेंगे। आप चाहें तो थोड़ा और ले सकती हैं, मुझे लग रहा था कि थोड़ा मैक का शेड ज़्यादा है, तो ये अब मैंने वो शेड अपना बना लिया जो मुझे रिक्वायर्ड था। इसको फिर हम अपनी बेस के ऊपर अप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे कि बेस जो है वो अच्छे तरीके से गर्मियों गर्मियाँ आने वाली हैं तो सेट हो जाएगी। पैनकेक को जो ही लगाएंगे हम, हमारी बेस जो है वो और ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग और सेट होती जाएगी। अच्छा, जब तक ये ड्राई होता है मैं आपको वो शेड बना के दिखाती हूँ, जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में कहा कि आपको कस्टमाइज शेड बनाओ बनाना बताऊंगी। तो यहाँ पर हम एफ एस जो फोर्टी फाइव है उसको ज़्यादा लेंगे अगर हमारी स्किन की शेड जो है वो मीडियम है, मीडियम स्किन की तरफ हमने बेस बनानी है। आप पहले शेड वही यूज़ करेंगे जो मैंने आपको पहले शो किए हैं स्टिक्स के, और आप पैनकेक के शेड में चेंजिंग्स कर सकती हैं। आप यहाँ पर एफ एस फोर्टी फाइव को ज़्यादा ले लेंगी और आपका जो मैक का शेड है आप उसको कम लेंगी।
और जैसे मेरा ये मैक का शेड ऑलरेडी पहले बना हुआ है, इसके अंदर ही मैंने एफ एस फोर्टी फाइव का शेड थोड़ा सा ऐड किया है। और अब मैं आपको इसका शेड बना के बताती हूँ कि ये इसके अंदर किस तरह कितना डिफरेंस आ गया है। ये देखिए, तो इस तरीके से आप शेड्स को मिक्स एंड मैच करके अपना शेड बना सकती हैं। और यही जो शेड मैंने आपको सारे बताए हैं, इन्हीं को आप ले लें और अपनी बेस बनाएं ब्राइडल, तो आपकी बहुत ही अच्छी bridal base बनेगी इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, अब ये थोड़ा सा जो है वो ड्राई हो गया है, तो मैं अब फ़र्क आप देख सकती हैं दोनों में। वो वाला जो शेड था वो थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा फेयर की तरफ जा रहा है और जो ये वाला शेड है वो थोड़ा मीडियम की तरफ जा रहा है, यानी आप कह लें कि एफ एस फोर्टी फाइव का शेड हो गया। इसको मज़ीद भी आप डार्क कर सकती हैं। तो ये दो फे दो जो फेयर और टू medium skin के लिए सारे शेड मैंने आपको बताए हैं ना, ये आपने जो है ना ले लेने हैं और आपकी इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छी bridal base जो है वो बन जाएगी। अब यहाँ पर हमारा जो बेस है वो थोड़ा सा ड्राई हो चुका हुआ है, तो अब इसको हम ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से पूरे स्किन के अंदर अच्छे तरीके से पेनिट्रेट करेंगे और ब्यूटी ब्लेंडर जो एक्सेस प्रोडक्ट को उठा लेगा और आपकी जो बेस है वो बहुत ज़बरदस्त किस्म की सेट हो जाएगी। यहाँ पर आप बेस को देख सकती हैं, उसकी शाइन, उसकी ग्लो देख सकती हैं, जस्ट लाइक that, जैसे कि आपको इस पिक्चर में शो हो रहा है, बिल्कुल ये बेस का वही शेड बना है और पिंक टोन में ये शेड है और वो शेड जो पहले वाला है वो भी ड्राई हो चुका है, वो भी देख सकती हैं कि उसमें फ़र्क आ चुका हुआ है। तो इस तरीके से आप अपनी मर्ज़ी के शेड बना के bridal base को बना सकती हैं। आपने मेरे ये टिप्स एंड ट्रिक्स जो है वो फॉलो करते हुए bridal base बनानी है। यहाँ पर मेरी लाइट चली गई थी और मैं फ्लैश लाइट के थ्रू आपको शेड दिखा रही हूँ कि वो शेड जो है किस तरीके से आया। अच्छा, एक लास्ट जो मैजिकल प्रोडक्ट आपके साथ मैं और शेयर करने लगी हूँ वो है मेरे पास यहाँ पर ब्यूटीफाई बाय आमना का ये रेडिएंट बेकिंग पाउडर है। ये ये लूज़ पाउडर है। ये भी आप अगर ले लें तो ये आपकी बेस को बहुत ज़्यादा स्मूथ और एक फ़ाइन लुक दे देगा। और इसको ये बिल्कुल ट्रांसलूसेंट शेड में है, इसका कोई इशू नहीं है कि आपने फेयर पे लगाना है, मीडियम पे लगाना है। इसने सिर्फ आपकी जो है ना पूरी बेस जो है उसको सेट करना है। मैं यहाँ थोड़ा शो करने की कोशिश कर रही हूँ, देखें इसका बिल्कुल वाइट कलर है, ठीक है। और ये इतना फ़ाइन और इतना स्मूथ है, अगर आप अपनी प्रोडक्ट्स के अंदर इसको ऐड कर लेती हैं अपनी बेस के अंदर, तो आपकी बेस जो है वो बहुत ज़्यादा जो है ना वो फ़ाइन और एक स्मूथ और एक बहुत ही कमाल की बेस बनेगी और ये आपकी बेस को बेस को मज़ीद जो है वो लॉन्ग लास्टिंग कर देगा। थोड़ा सा आपने रखना है इसको अपने फेस पे लगा के छोड़ना है, जैसे आप बेकिंग करती हैं उस तरह बेकिंग करनी है फेस की, और फिर उसके बाद आपने एक्सेस को जो है वो रिमूव कर देना है, तो आपकी जो बेस है ना वो ज़बरदस्त किस्म की सेट हो जाएगी। ये देखिए इसने आपके बेस के कलर को बिल्कुल चेंज नहीं किया, बल्कि आपकी स्किन के अंदर एक मज़ीद शाइन आनी शुरू हो गई है। आप देख सकती हैं बे, बेस जो है ना वो मज़ीद जो है ना वो स्मूथ हो, हो गई है आपकी, इतनी खूबसूरती के साथ आपकी बेस जो है वो सेट हो गई है। अगर यहाँ पर आप चाहें तो एक, एक और स्टेप भी मैं आपको बताना बताऊँ कह सकती हूँ कि आप यहाँ पर एंड पे सेटिंग स्प्रे का अगर यूज़ करती हैं तो मज़ीद आपकी जो बेस है वो सेट हो जाएगी। तो इन टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करते हुए और इन्हीं शेड्स को यूज़ करते हुए आप अपनी बेस बना सकती हैं। मुझे कमेंट करके बताइएगा कि अगर आपने इस मेथड से बेस बनाई और इन शेड्स को यूज़ किया और आपकी कैसी बेस बनी। और उन सिस्टर्स ने जिन्होंने जिन्होंने अभी तक अभी नया पार्लर स्टार्ट किया और वो कहती हैं हम आपकी वीडियोस देख के हमने पार्लर को स्टार्ट किया है, तो ये स्पेशली वीडियो मैंने उन लोगों के लिए बनाई है कि वो इस तरीके से जो है ना वो प्रोडक्ट्स लें और अपनी बेस को बना लें।
तो मिलती हूँ मैं अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में। I hope so कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।